हेलो दोस्तों, वेलकम टू स्लीपी क्लासेस। तो आज की फ्यू मिनट सीरीज में बड़ा ही इंपॉर्टेंट सा टॉपिक हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। हालांकि ये जो टॉपिक है या जिसकी अनाउंसमेंट थी इस पर्टिकुलर चीज़ की थोड़े टाइम पहले हो चुकी थी, बट अब रिसेंटली कुछ कुछ नई चीज़ें सामने आ रही हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड, थोड़ी नई नई डिस्कशंस आजकल हो रही हैं, तो क्यों ना इसको यहाँ पर डिस्कस कर लिया जाए। तो बात हो रही है जो International Trade Settlements होनी है रुपी में, आरबीआई द्वारा रखा गई है बात कि अब ये जितनी भी पहले फॉरेन करेंसी में जो सेटलमेंट्स होती थी, मोस्टली डॉलर्स में जो होती थी, अब उसे हम रुपी में यहाँ पर करेंगे। तो कंप्लीट पिक्चर देखने की आज कोशिश करेंगे कि क्या क्या इसके फायदे हैं, क्या यहाँ पर आपकी डाउनसाइड भी हो सकती है इस पर्टिकुलर स्टेप की, थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करेंगे। शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले एक छोटी सी पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए कि बैच फाइव यहाँ पर लॉन्च कर दिया जा चुका है आपके यूपीएससी 2023 की प्रिपरेशन के लिए, जिसकी रजिस्ट्रेशन पाँच सितंबर से खुल चुकी है। क्लासेस शुरू हो जाएंगी इसमें आपकी नाइनटीन सितंबर से प्री रिकॉर्ड सेशंस आपको यहाँ पर अवेल करवाए जाएंगे। खास बात क्या है कि अर्ली बर्ड डिस्काउंट यहाँ पर दिया जा रहा है, इनॉग्रल डिस्काउंट यहाँ पर दिया जा रहा है। अर्ली बर्ड आप यूज कर सकते हैं, बट ये सिर्फ और सिर्फ इलेवन सितंबर तक ही आपका वैलिड रहेगा। सभी जो डिटेल्स हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल हैं। यदि आपकी कोई भी क्वेरीज रहे इन कोर्सेज से रिलेटेड, डेफिनेटली हमारे टोल फ्री नंबर पर कॉन्टैक्ट करते हुए अपनी क्वेरीज को रिजॉल्व आप करवा सकते हैं। फिर एक खास बात जो स्लीपी क्लासेस द्वारा यहाँ पर शुरुआत की गई है, मेंटरशिप प्रोग्राम कि बहुत बार देखा गया है जो आपके एक तरीके से जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स हैं, एस्पिरेंट्स हैं या जो रिपीटर्स हैं, कि उनको काफ़ी हद तक पता है कैसे प्रिपेयर करना है, काफ़ी चीज़ों की क्लैरिटी भी है, किसी प्रकार का कंटेंट नहीं थी, बट उन्हें थोड़ी बहुत मेंटरशिप की वहाँ पर जरूरत पड़ती है। अब वो आपकी मेंटरशिप एकेडमिक मेंटरशिप भी हो सकती है या स्ट्रेटेजिक भी हो सकती है। तो एकेडमिक मेंटरशिप का आपका यहाँ पर ग्रुप तैयार किया जाएगा Telegram Groups के माध्यम से और टेलीफोनिक जो आपकी कॉल्स हैं उनके माध्यम से आपको यहाँ पर मेंटरशिप प्रोवाइड की जाएगी। एकेडमिक मेंटरशिप में जो आपके डाउट्स हैं उनको रिजॉल्व किया जाएगा, एकेडमिक डाउट्स को यहाँ पर रिजॉल्व किया जाएगा। साथ साथ स्ट्रेटेजिक मेंटरशिप भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी, जिसमें आपको जो यूपीएससी के क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं उनसे गाइडेंस प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है जी। अब डेफिनेटली जब इस तरीके की जो भी स्ट्रेटेजिक गाइडेंस आपको दी जाएगी, किस तरीके से प्रिपेयर करना है, कैसे आप अपना थोड़ा स्केड्यूल वहां पर मॉडिफाई कर सकते हैं, कैसे सब्जेक्ट्स को प्रायोरिटी यहां पर दे सकते हैं, कैसे टॉपिक्स को यहां पर कवर करना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके लिए Prelims की तैयारी में। ठीक है। फिर उसके साथ के साथ एक कॉम्बो यहाँ पर तैयार किया गया टेस्ट सीरीज प्रोग्राम के लिए। ठीक है जी। तो दोनों की डिटेल्स यहाँ पर आपके सामने अवेलेबल हैं कि इसमें साथ साथ आपको टेस्ट भी प्रोवाइड किए जाएंगे। थर्टी हाई क्वालिटी टेस्ट रहेंगे, जिसमें fundamental test, advance test, F L Ts आपको यहाँ पर तैयार करके दिए जाएंगे ताकि आपकी परफॉर्मेंस यहां पर इंप्रूव होती रहे। टेस्टिंग से ज्यादा इंपॉर्टेंट और क्रूशियल चीज Prelims के लिए कुछ भी नहीं है। डेफिनेटली आपको हर एक किसी भी पहलू से रिलेटेड अगर आप आंसर लिख रहे हैं या कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो एग्जाम हॉल में जाने से पहले उससे रिलेटेड, उन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस तो अटेम्प्ट करने जरूरी बनते ही हैं। तो सभी डिटेल्स आपके सामने यहाँ पर अवेलेबल हैं, डेफिनेटली चेकआउट कीजिए इन चीज़ों को भी। अब बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में। पहली बात, डिस्कशन क्यों कर रहे हैं? तो आरबीआई ने।
जो आपका सातवें महीने का जो सर्कुलर उनके द्वारा इशू किया गया, जिसके चलते उन्होंने बात रखी कि जो इंटरनेशनल ट्रेड सेटलमेंट है वो इंडियन रुपीस में यहाँ पर की जाएगी। अब ये किस तरीके का स्टेप यहाँ पर क्यों लिया गया, अब आप देखिए जितनी भी यहाँ पर ट्रेड सेटलमेंट्स हो रही हैं, ठीक है जी, हमारी एक्सपोर्ट इंपोर्ट की हम जो ट्रेड सेटलमेंट्स यहाँ पर कर रहे हैं तो मोस्टली जो आपकी फॉरेन करेंसी है उन्हीं में कर रहे हैं, एंड रफली अराउंड 80% के अराउंड वो जितनी भी आपकी सेटलमेंट्स हैं वो डॉलर में यहाँ पर की जा रही हैं। तो जब इस प्रकार की सेटलमेंट्स करनी होती है तो मतलब डॉलर की डिमांड वहां पर बढ़ेगी, डॉलर की डिमांड जब वहां पर बढ़ती जाएगी, अब आ गया दोबारा से सप्लाई और डिमांड का ही खेल। अब मान लीजिए सप्लाई तो फिक्स्ड है डॉलर की, ठीक है जी, जिस तरीके से वहां पर आपकी मार्केट में अवेलेबल है, बट डिमांड जब बढ़ती जाएगी तो डेफिनेटली इसका प्राइस भी यहां पर बढ़ता जाएगा। कहीं जो अगर हम बात करें कि आपका जो एक डॉलर था वो 75 रुपीस के अराउंड यहाँ पर स्टैंड करता था, जैसे जैसे इसकी डिमांड बढ़ती गई तो ये आपका 80 रुपीस का पॉइंट भी यहाँ पर टच कर चुका था। मतलब यहाँ पर रुपी हमारा डिप्रिशिएट हो रहा है। तो डेफिनेटली उसको मद्देनजर रखते हुए हमने क्या बात रखी, आरबीआई ने क्या बात रखी बेसिकली कि अब जो आपकी इस तरीके की इंटरनेशनल ट्रेड सेटलमेंट है उसको हम इंडियन रुपीस के माध्यम से यहाँ पर करेंगे, ताकि जिस प्रकार के हम डिप्रिसिएशन भी यहाँ पर देख रहे हैं उसको भी थोड़ा कंट्रोल कर सकें, जो रुपी आपका वीकन होता जा रहा है विद रिस्पेक्ट टू डॉलर उसको भी थोड़ा हम कंट्रोल कर सकें, और साथ के साथ यहाँ जो आपके इंडियन रुपी की जो एक तरीके से इंटरेस्ट होना चाहिए ग्लोबल ट्रेडिंग कम्युनिटी में, उसको भी हम यहाँ पर बढ़ा सकें। तो रिसेंटली ही ये बात रखी गई थी आरबीआई द्वारा। अब थोड़ी बहुत चीजें से रिलेटेड समझने की कोशिश करते हैं। तो करंट सिस्टम क्या है, इस ट्रेड सेटलमेंट से पहले का सिस्टम क्या है कि जितने भी आपके एक्सपोर्ट और इंपोर्ट्स हैं किसी भी कंपनी द्वारा, वो आपके बेसिकली फॉरेन करेंसी वहां पर किए जाते हैं विद सम एग्जेम्पशंस की, जैसे आपका नेपाल और भूटान के साथ वहां पर हो रहा है, वो आपका रुपीज में वहां पर हो जाता है। अब फॉरेन करेंसी में अगर हम बात करें, जैसे हमने देखा कि डॉलर की यहां पर सबसे ज्यादा डिमांड रहती है, ठीक है जी, कि मान लीजिए कि अगर इंपोर्ट्स के केस में अगर हम बात करें कि इंडियन कंपनी को यहां पर किसी तरीके का उन्होंने इंपोर्ट किया है, कोई कमोडिटी यहां पर इंपोर्ट की है, तो मोस्टली उन्हें यहां पर अपनी फॉरेन करेंसी में ही उसकी पेमेंट करनी पड़ेगी, एंड मेनली आपके डॉलर्स में, बट आपके वो पाउंड्स में भी हो सकती हैं, यूरोज में भी हो सकती हैं, येन में भी हो सकती है, डिपेंडिंग ऑन द फैक्ट कि जो एक्सपोर्टर है, जहां से वो चीज एक्सपोर्ट हुई है, वो कौन सा वहां पर मीडियम आपका अडॉप्ट करते हैं, कौन सी करेंसी को वहां पर बेसिकली एक्सेप्ट करते हैं, तो उसके हिसाब से यहां पर पेमेंट्स की जाती हैं। तो यहां पर जो आपकी इंडियन कंपनी के बारे में बात करें, जब वो यहां से एक्सपोर्ट करते हैं तो उनकी जो पेमेंट आती है तो वो भी उनको फॉरेन करेंसी में ही वहां पर आती है, जो भी उनके द्वारा यहां पर एक्सपोर्ट किए जाते हैं। बट जो कंपनी रहती है वो उसको डेफिनेटली वहां पर कन्वर्ट करवा लेती है उस फॉरेन करेंसी को रुपी में, क्योंकि जो भी उनकी अपनी यहां पर मशीनरी कॉस्ट है या जो भी उनकी यहां पर जितनी भी कॉस्ट लग रही है, रनिंग कॉस्ट जो यहाँ पर लग रही है, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट जो लग रही है, वो तो उनको यहाँ पर रुपीस में ही पूरी करनी पड़ेगी। तो इस तरीके से अभी करंट सिस्टम यहाँ पर रन करता है। बट अगर हम बात करें कि नए सिस्टम में क्या बात रखी गई है, तो यहाँ पर बात रखी गई है कि जितनी भी अब आपकी ट्रेड ट्रांजैक्शंस यहां पर होंगी, ठीक है जी, एक्सपोर्ट की भी इंपोर्ट की भी, तो बेसिकली वो किसी भी देश के साथ होंगी। तो जो बैंक्स हैं इन इंडिया में वो यहां पर वॉस्ट्रो अकाउंट्स खोलेंगे of the correspondent banks of the partner country for trading. अब इसको थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे कि वॉस्ट्रो अकाउंट्स किस तरीके के हैं, ठीक है जी। तो इंडियन इंपोर्टर्स क्या कर सकते हैं, अपना जो भी उनके द्वारा इंपोर्ट की जा रही है चीज, जिसके लिए पहले वो डॉलर्स या फिर फॉरेन करेंसी में वहां पर पेमेंट कर रहे थे, अब वो बेसिकली उस पर्टिकुलर चीज की पेमेंट वहां इन अकाउंट्स के माध्यम से इंडियन रुपीस में कर सकते हैं, ठीक है जी। और जो भी अर्निंग्स रहेंगी, ठीक है जी, इंपोर्ट्स जो भी आपके एक्सपोर्ट्स द्वारा जो वहां पर अर्निंग्स रहेंगी, तो वो भी बेसिकली यहाँ आईएनआर में की जा सकती हैं। तो ये बात रखी गई है कि इंडियन रुपी को भी यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जाएगा कि जितनी भी सेटलमेंट्स हैं वो इंडियन रुपी में की जाए। तो वॉस्ट्रो अकाउंट किस तरीके से काम करता है थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए यहाँ पर एक इंडियन एक्सपोर्टर है और आपके इंपोर्टर हैं यूएस के, ठीक है जी, थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। अब जो इंडियन एक्सपोर्टर है उनका अकाउंट मान लीजिए आईसीआईसीआई में है और जो इंपोर्टर जो इंपोर्ट कर रहे हैं यूएस में उनका अकाउंट यहाँ पर सिटी बैंक है यूएस का, वहां पर है। तो vostro account basically Citi bank का यहां पर आईसीआईसीआई में खुलेगा कि उनका एक अकाउंट आईसीआईसीआई की ब्रांच में यहां पर जाएंगे, ठीक है जी, सिटी अकाउंट ने ऑलरेडी अपना अकाउंट खोला होगा वॉस्ट्रो अकाउंट, जिनमें जितनी भी पेमेंट्स रहेंगी वो आईएनआर में वहां पर की जाएंगी। अब मान लीजिए एक्सपोर्टर ने माल यहां पर भेज दिया, ठीक है जी, जो भी गुड्स और कमोडिटीज है यहां पर भेज दिया, इंपोर्टर को पेमेंट करनी है, तो इंपोर्टर क्या करेंगे, अपने बैंक अकाउंट को बोलेंगे, बैंक वहां पर ब्रांच में जाएंगे, बोलेंगे जी हाँ मेरी इस तरीके से इन भाई साहब को पेमेंट वहां पर होनी है। तो अब सिटी बैंक वहां पर क्या करेगा, सिटी बैंक रीडायरेक्ट करेगा अपने आईसीआईसीआई में जो उनका वॉस्ट्रो अकाउंट है उससे जो भी पेमेंट होनी होगी वो डायरेक्टली यहां पर एक्सपोर्टर को करवा देंगे इंडियन रुपीस में। अब वॉस्ट्रो का उल्टा क्या बनता है, नॉस्ट्रो अकाउंट। उसमें क्या रहेगा कि मान लीजिए इंडियन आपका जो आईसीआईसीआई बैंक है उन्होंने अपना कोई अकाउंट वहां पर सिटी बैंक में खोला हुआ है, ठीक है जी, और जितनी पेमेंट्स वहां पर हो रही है वो आपके वहां की जो करेंसी है उनके आधार पर वहां पर हो रही है। तो वॉस्ट्रो नॉस्ट्रो अकाउंट्स यहां पर यूज किए जाते हैं, टर्म्स यहां पर यूज की जाती हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है। तो जो आपका रुपी वॉस्ट्रो अकाउंट है किस तरीके का अकाउंट रहेगा, एक फॉरेन बैंक का अकाउंट रहेगा, किसमें, इंडियन बैंक में, ठीक है जी, इन रुपीज इन इंडिया। और जो फॉरेन पार्टीज हैं they will be able to send and receive money from the Indian exporters and importers via these rupee vostro accounts, कि यहां से हम जो रुपी की डिमांड है उसको क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। अब मान लीजिए दूसरा केस हो कि यहां पर इंपोर्टर है, ठीक है जी, और ये आपके एक्सपोर्टर हैं, यहां से आपका सामान यहां से आया, तो बेसिकली ये यहां पर क्या करेंगे, आईसीआईसीआई में जाके वो पैसा वहां पर जमा कर देंगे, जी हाँ ये आपका वॉस्ट्रो अकाउंट है, सिटी बैंक का वॉस्ट्रो अकाउंट है, उसमें पैसा जमा कर देंगे, सिटी बैंक यहां से इनकी जो पेमेंट रहेगी वहां पर कर देगा, ठीक है जी। तो मतलब जितना भी पैसा रहेगा मोस्टली आपके इस वॉस्ट्रो अकाउंट में ही मेंटेन करके रखा जाएगा। तो ये इस तरीके से आपका वॉस्ट्रो अकाउंट वहां पर काम करेगा, जिसमें जो ट्रेड सेटलमेंट्स है वो इंडियन रुपीज में यहाँ पर की जाएगी। अब सिग्निफिकेंस क्या है कि डेफिनेटली जो इंडिया की डिपेंडेंसी है यूएस डॉलर्स के लिए, कि जब भी हमें कोई ट्रांजेक्शन या जब भी हमें इस प्रकार की कोई सेटलमेंट वहां पर करनी होती है इंपोर्ट एक्सपोर्ट की, तो वहां कहीं ना कहीं हमें जरूरत पड़ती है इस तरीके की फॉरेन करेंसी की। एंड स्पेसिफिकली अगर 80% ऑफ जो हमारी डिपेंडेंसी है वो यूएस डॉलर के ऊपर ही है, तो हमारी डिमांड भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर बढ़ जाती है। अब अगर उस तरीके से हम कंसिडर करें कि इंडिया यहाँ पर नेट इंपोर्टर है, अर्थात कि इंडिया द्वारा यहाँ पर इंपोर्ट ज़्यादा किया जाता है, एक्सपोर्ट कम किया जाता है, तो हमें मतलब वहां पर पेमेंट करनी ज़्यादा रहती है, हमें रिसीव कम होती है, हमें ज़्यादा पेमेंट करनी पड़ती है, तो नेट इंपोर्टर हम यहाँ पर कहलाते हैं। तो जो वैल्यू रहती है इंडियन रुपी की वो दिन प्रतिदिन यहाँ पर डिक्लाइन होती जा रही है। क्यों? क्योंकि डेफिनेटली हमें डॉलर्स की आवश्यकता है, डॉलर्स की आवश्यकता है तो हम डॉलर एक डॉलर लेने के लिए कितने रुपए हम खर्च करना चाहते हैं, जब उसकी डिमांड वहां पर बढ़ रही है, सप्लाई उतनी लिमिटेड ही है, तो डेफिनेटली उसकी वजह से उसका रुपी जो उसकी वैल्यू है वो भी यहाँ पर बढ़ती जाती है। And in terms of Indian rupees हम कह सकते हैं कि जो अभी अस्सी रुपए एक डॉलर की वैल्यू जो वहाँ पर टच हो चुकी है, तो वो बेसिकली इसी का ही नतीजा वहाँ पर है। तो लेटेस्ट जो अभी ये डिसीजन लिया गया है आरबीआई द्वारा, वो क्या करेगा, इंटरनेशनल ट्रेड जितना भी रहेगा उसकी सेटलमेंट रुपीज में यहाँ पर करने की बात रखी गई है, जिसकी वजह से जो हमारा प्रेशर है, ठीक है जी, इंडियन फॉरेक्स रिजर्व्स के ऊपर, क्यों उसमें भी तो हमारी फॉरेन करेंसीज वहां पर अवेलेबल हैं, डॉलर्स भी वहां पर अवेलेबल हैं, तो हम काफी ज्यादा जो पेमेंट्स इस तरीके की रह रही हैं इंडियन फॉरेक्स रिजर्व्स को वहां पर यूज करते हुए कर रहे हैं। कि लास्ट ईयर की बात करें, more than 600 billion US dollars के हमारे पास रिजर्व्स थे, जो कि अब जाके आपके अंडर 600 बिलियन यहां पर आ चुके हैं। तो डेफिनेटली हम चाहते हैं कि ये जो प्रेशर क्रिएट हो रहा है इंडियन फॉरेक्स रिजर्व्स के ऊपर, हम उसको भी यहां पर कंट्रोल कर सकें और रुपीज के माध्यम से यहां पर जितनी भी पेमेंट्स है वहां पर कर सकें। अब एक लॉन्ग शॉट यहां पर क्या रहेगा कि रुपी आपकी रिजर्व करेंसी बन सकती है। कि मान लीजिए जैसे डॉलर यहां पर रिजर्व करेंसी बन चुकी है, रिजर्व करेंसी का मतलब कि ये करेंसी आपकी सबसे ज्यादा वाइडली एक्सेप्टेड है थ्रू आउट द ग्लोब, कि मोस्टली पेमेंट्स आपकी इसी के आधार पर की जा रही है। तो ये इस प्रकार की अगर कोई भी करेंसी रहेगी, कब उसे रिजर्व करेंसी का स्टेटस वहां पर मिलेगा, जब आपकी इंटरनेशनल ट्रेड में सबसे ज्यादा आपकी वाइडली यूज की जा रही हो, जो आपके गवर्नमेंट्स हैं, सेंट्रल बैंक्स हैं, they are prepare to hold it as a part of their foreign exchange reserve. कि बाकी देश भी, जैसे अभी हम यूएस डॉलर्स को यहाँ पर होल्ड करके रखते हैं अपने फॉरेन रिजर्व्स में, तो हो सकता है इन द लॉन्ग शॉट जब इंडिया का एक्सपोर्ट सेगमेंट बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो रुपी को एज अ रिजर्व करेंसी का वहां पर दर्जा मिल जाए और उस तरीके से जो बाकी सरकारें हैं, जो सेंट्रल बैंक्स हैं, वो रुपी की डिमांड वहां पर बढ़ जाए। ठीक है जी, तो ये बात रखी गई है, ये सिग्निफिकेंस बेसिकली यहां पर दर्शाई गई है। अब इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि हम यहां पर मिस कर गए, थोड़ा सा देख लेते हैं कि मान लीजिए आईसीआईसीआई बैंक में क्या था कि बहुत सारा पैसा इस तरीके का सरप्लस वहां पर अवेलेबल है कि पेमेंट्स भी होगी, एक्सपोर्ट इंपोर्ट की पेमेंट्स भी होगी, तो वहां पर अलाउ कर दिया जा चुका है कि इस तरीके के जो वॉस्ट्रो अकाउंट्स रहेंगे उनके माध्यम से जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट था, मिस हो गया था कि इस माध्यम से जो सरप्लस पैसा जो आपके वॉस्ट्रो अकाउंट में वहां पर रहेगा, तो बाहर की जो देश हैं या बाहर की जो कंपनीज हैं या जो बाहर के बैंक्स हैं जिनका अकाउंट इस तरीके का वॉस्ट्रो अकाउंट यहाँ पर खोला गया है, तो वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में भी उन पैसों से वहां पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। ठीक है जी, अब हम बात करते हैं डाउन साइड के बारे में। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो यहाँ पर ध्यान में आती है वो क्या है कि जितना भी इंटरनेशनल ट्रेड ट्रांजेक्शन वहां पर होनी है इंडियन रुपीज में, it needs to be analyse from the bilateral trade equilibrium, ताकि उसका जो पोटेंशियल स्कोप और स्केल हम यहाँ पर अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकें। अब इसका मतलब क्या हुआ, अब आप देखिए कि मान लीजिए आपके द्वारा जो ट्रेड यहां पर किया जा रहा है।
या इंडिया के द्वारा जितना भी ट्रेड किया जा रहा है रशिया के साथ, एग्जाम्पल ले लेते हैं, इंडिया और रशिया के बीच में यहाँ पर ट्रेड हो रहा है, कुछ हम चीजें एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं, कुछ हम चीजें इंपोर्ट भी कर रहे हैं। जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं मान लेते हैं उसकी वैल्यू आपकी थ्री बिलियन यूएस डॉलर्स के अराउंड यहाँ पर स्टैंड करती है, बट हम जो इंपोर्ट कर रहे हैं वो आपका सिक्स या सेवन सेवन बिलियन यूएस डॉलर के अराउंड यहाँ पर स्टैंड करता है। मतलब जो सेटलमेंट रहेगी इन, इन इंडियन रुपीज वो तो मोस्टली आपकी थ्री बिलियन यूएस डॉलर्स की रहेगी। तो हमें यहाँ पर जरूरी है, अगर हम चाहते हैं जो यहाँ पर सिग्निफिकेंस अचीव करना चाहते हैं कि हम इस तरीके से डॉलर की डिपेंडेंसी यहाँ पर कम करना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें ये जो पर्टिकुलर सेगमेंट है एक्सपोर्ट का, इसे यहाँ पर इंपोर्ट से ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा, तभी उस तरीके की डिमांड हम इंडियन रुपीस की वहां पर क्रिएट कर पाएंगे। उसके अलावा अगर हम बात करें जो इंडिया का शेयर है ग्लोबल ट्रेड में, इतना सिग्निफिकेंट यहां पर नहीं है, ठीक है जी, और हमारी डिपेंडेंस भी बहुत ज्यादा है फॉसिल फ्यूल्स के लिए, एडिबल ऑयल्स के लिए, गोल्ड और सिल्वर जैसे इन सभी कमोडिटीज के लिए, वो भी काफी ज्यादा है, मतलब हम नेट इंपोर्टर काफी ज्यादा है। तो डेफिनेटली बहुत ही एक तरीके से हम कह सकते हैं कम चांस है इस तरीके का कि जो एक्सपोर्टिंग कंट्रीज हैं वो कंसिडर करेंगे इंडियन रुपी को as a currency of invoicing, ठीक है जी, अनटिल अनलेस उनके इंटरेस्ट वहां पर पूरे ना हो। तो कहीं ना कहीं हमें ये जो पूरा सेगमेंट है इतना बड़ा जो हमारा इंपोर्ट का यहाँ पर पोर्टफोलियो जो तैयार हो चुका है उसको कम करना पड़ेगा, एक्सपोर्ट के पोर्टफोलियो को यहाँ पर बढ़ाना पड़ेगा। और सबसे जो एक मेजर हम डाउन साइड यहाँ पर कह सकते हैं कि अगर हम इंडियन रुपीज में यहाँ पर इनवॉइसिंग करेंगे और जो हमारी यूएस डॉलर के ऊपर डिपेंडेंसी यहाँ पर कम होती जाएगी, तो डेफिनेटली उसका असर हमारे इंडिया के जो रिलेशनशिप है यूएस के साथ उस पर भी यहाँ पर पड़ सकते हैं। अब बेसिकली अगर मैं बात करूं क्यों इस तरीके का स्टेप यहाँ पर लिया गया, हम कहीं ना कहीं अगर रशिया की बात करें, यूक्रेन रशिया के यहाँ पर वॉर हुआ, ठीक है जी, चल ही रहा है बेसिकली, टेंशंस अभी भी बिल्डअप हैं, तो कहीं ना कहीं जो रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगी जिसके आधार पर स्विफ्ट सिस्टम से उन्हें बाहर निकाल दिया गया, तो जितनी भी उनकी पेमेंट्स वहां पर होनी थी या इंडिया के साथ जितनी पेमेंट्स पहले होती थी वो स्विफ्ट सिस्टम के आधार पर वहां पर की जाती थी। जैसे हमने देखा कि करंट सिस्टम वहां पर किस तरीके से रन करता है। तो अब अगर हम रुपी को as an international trade settlement का यहाँ पर एक यूनिट यहाँ पर बता रहे हैं, एक यहाँ पर टूल बता रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जितनी भी हमारी पेमेंट्स रशिया जैसे देशों के साथ, वेनेजुएला हो गया जिनके ऊपर सैंक्शंस लगी हुई हैं, ईरान हो गया जो इस तरीके से स्विफ्ट सिस्टम का यूज नहीं कर सकते, तो हम डेफिनेटली उनके साथ अपना ट्रेड और एनहांस कर सकते हैं by the means of Indian rupee, ठीक है जी। तो ये कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको ध्यान रखने की ये डाउन साइड है। अब ये डाउन साइड है तो हमारे पास कुछ वे फॉरवर्ड भी होना यहां पर जरूरी है। तो क्या कर सकते हैं हम कि यदि हमें प्रमोट करना है रुपी को International Trade Settlements के लिए, तो पहली जो चीज है वो ये है कि हमें यहां पर अपने एक्सपोर्ट्स को इंक्रीज करना पड़ेगा, ठीक है जी। इंपोर्ट्स को यहां पर कम से कम यहां पर थोड़ा कर्टेल करके रखना पड़ेगा, एक्सपोर्ट हमें नेट एक्सपोर्टर यहां पर बनना पड़ेगा, तभी उस हिसाब से रुपी जो है आपकी हाईली ट्रेडेबल करेंसी वहां पर बन सकती है, तभी बाहर डिमांड क्रिएट होगी कि जी हाँ हमें रुपीस चाहिए, हमें उस हिसाब से उसकी पेमेंट वहां पर करनी है, ठीक है जी। तभी हम एक रिजर्व करेंसी का जो हमारा ऑब्जेक्टिव है या जो हमारा गोल है हम उस तक वहां पर पहुंच सकते हैं। उसके लिए हमें कुछ फाइनेंशियल मार्केट्स में रिफॉर्म्स यहाँ पर लाने पड़ेंगे, या हम कह सकते हैं उस प्रकार की जो कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी की बात करते हैं उसमें हमें कुछ कुछ रिफॉर्म्स लाने पड़ेंगे। काफ़ी कंट्रीज जो डेवलप्ड कंट्रीज है वहां पर आपका जो कैपिटल अकाउंट है फुली कन्वर्टेबल है, ठीक है जी। फाइनेंशियल मार्केट्स को और डीपन करना पड़ेगा, लिक्विडिटी और एनहांस यहाँ पर करनी पड़ेगी। अब इसमें जो आपके लार्ज फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, आरबीआई तो है ही, बाकी जो आपके ऐसे बड़े बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं, बड़े बड़े जो बैंक्स हैं, डीएसआईबीज हैं बेसिकली, तो उन्हें भी यहाँ पर इस तरीके से जो भी कैपिटल का इनफ्लो या आउटफ्लो हो रहा है उसको मैनेज करने में भी सक्षम बनना पड़ेगा, ठीक है जी। तो ये कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपके वे फॉरवर्ड के यहाँ पर बन सकते हैं। अब रिसेंटली क्या हुआ, कुछ दिन पहले की बात है, एक दो एक से दो दिन पहले की बात है कि बैंक्स को सभी को बुलाया गया कि आप बताइए किस तरीके से यहाँ पर इस चीज़ पर आप काम कर सकते हैं, जो आपके वोस्त्रो रुपी अकाउंट्स खोलने हैं किस तरीके से यहाँ पर काम हो सकता है। तो बैंक्स भी थोड़े रिलक्टेंट हैं। रीजन क्या है आप खुद ही सोचिए कि कहीं ना कहीं काफ़ी सारे जो हमारे सरकारी बैंक्स हैं, चलो ठीक है वो तो मान ही लेंगे सरकार और आरबीआई की बात, बट जो प्राइवेट बैंक्स हैं उनके कहीं ना कहीं लिस्टिंग वहां पर हो रखी है, ठीक है जी। यूएस की स्टॉक मार्केट्स में उनकी वहां पर लिस्टिंग हो रखी है, तो अगर वो इस प्रकार का स्टेप वहां पर लेते हैं तो हो सकता है यूएस के थ्रू रिपरकशंस वहां पर फेस करनी पड़े, डीलिस्टिंग वहां पर हो जाए। तो अभी भी जो प्राइवेट सेक्टर के बैंक्स हैं वो इतना ज़्यादा रिलक्टेंट नहीं है कि इस तरीके से वो काम करना चाहते हैं। आपके लिए होमवर्क क्या है कि आप बताइए कि क्या हमारा जो करंट अकाउंट है, दो तरीके के अकाउंट रहते हैं ना, एक तो कैपिटल अकाउंट, एक आपका current account. Capital account convertibility के लिए तो हम कह रहे हैं कि इसको हमें थोड़ा एनहांस करना पड़ेगा, बट आपके लिए होमवर्क क्या है बताइए, क्या हमारा जो करंट अकाउंट है क्या वो फुली कन्वर्टेबल है या पार्शियली कन्वर्टेबल है या बिल्कुल भी कन्वर्टेबल नहीं है, ठीक है जी। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन थी इस रिसेंटली एक न्यूज आइटम से रिलेटेड जो कि कुछ महीने पहले की थी, बट सोचा थोड़ा इसको यहाँ पर डिस्कशन कर लिया जाए। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रीलिम्स में इससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वोस्ट्रो नोस्ट्रो अकाउंट के बीच में क्या डिफरेंस है वो पता होना यहाँ पर जरूरी है। तो I hope सभी चीजें यहाँ पर क्लियर हो गई हों। So that will be all, all the very best and have a good preparation.